नमस्कार, मैं Jyotsna Malik, Army Public School, Delhi Cantt की इस वीडियो में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम कक्षा सातवीं की पाठ्यपुस्तक में संकलित पाठ सोलह, भोर और बरखा कविता पढ़ेंगे, जिसकी कवित्री हैं मीराबाई। मीराबाई ने श्री कृष्ण के भक्ति पदों की रचना की। कृष्ण भक्ति में ही सराबोर मीराबाई द्वारा रचित ये दो पद हैं। उनके द्वारा रचित पहला पद है, जागो बंसी वारे ललना, जागो मोरे प्यारे, रजनी बीती भोर भयो है, घर घर खुले किवारे। गोपी दही मथत सुनियत है कंगना के झनकारे, उठो लाल जी भोर भयो है, सुरनर ठाढ़े द्वारे। ग्वाल बाल सब करत कुलाहल, जय जय शब्द उचारे, माखन रोटी हाथ मलीनी, गौवन के रखवारे, मीरा के प्रभु गिरधर नागर, शरण आया को तारे। पहले पद में मीराबाई ने भोर के समय श्री कृष्ण को नींद से जगाने का उल्लेख किया है। वह लिखती हैं कि रात बीत गई है, सुबह हो चुकी है, घरों के दरवाजे खुल गए हैं, गोपियां दही बिलो रही हैं। हे बंसी वाले ललना, अब जाग जाओ। कवित्री ने माँ यशोदा द्वारा बाल कृष्ण को जगाने का वर्णन किया है। माँ यशोदा कृष्ण को जगाती हुई कहती हैं कि रात बीत गई है और सुबह हो गई है, हर घर के दरवाजे खुल गए हैं, गोपियां दही को मतकर मक्खन निकाल रही हैं, उनके कंगनों की झनकार साफ सुनाई दे रही है। आगे माँ यशोदा कहती हैं, उठो मेरे बेटे, देवता व मनुष्य सभी दरवाजे पर खड़े हैं, ग्वाल बाल सब तुम्हारी जय जयकार कर रहे हैं। तब श्री कृष्ण उठ जाते हैं और अपने हाथ में मक्खन और रोटी लेकर गायों की रखवाली के लिए चल पड़ते हैं। मीराबाई कहती हैं, श्री कृष्ण अपनी शरण में आने वालों का उद्धार करते हैं। दूसरा पद कुछ इस प्रकार है, बरसे बदरिया सावन की, सावन की मन भावन की, सावन में उमग्यो मेरो मनवा, भनक सुनी हरि आवन की, उमड़ घुमड़ चहु दिस से आया, दामिनी दमके झर लावन की, नन्ही नन्ही बूंदन मेहा बरसे, शीतल पवन सुहावन की, मीरा के प्रभु गिरधर नागर, आनंद मंगल गावन की। दूसरे पद में सावन के बादलों द्वारा बरखा का उल्लेख है। कृष्ण के आने की सूचना मीरा को मिल चुकी है। चारों ओर शीतल और सुहानी हवा चलने लगी है। उमड़ घुमड़ कर बादल बरस रहे हैं और मीरा का मन कृष्ण के आने की खुशी में आनंद मंगल गा रहा है।
मीरा कहती हैं कि सावन के बादल बरसने लगे हैं, जो कवयित्री के मन को बहुत अच्छे लगते हैं। सावन के आने को कृष्ण के आगमन का सुखद संदेश समझ रही हैं। इसके कारण मेरे मन में उमंग भर गई है, क्योंकि इसमें मेरे प्रभु के आने की आहट सुनाई दे रही है। बादल चारों दिशाओं से उमड़ घुमड़ कर बरसने के लिए आए हैं। बीच बीच में बिजली भी चमक रही है। वर्षा की छोटी छोटी बूंदें धरती पर पड़ रही हैं और ठंडी सुहावनी हवा चल रही है। ऐसे में कवित्री अपने प्रभु गिरधर नागर के लिए सुखद और मंगल गीत गाना चाहती है। धन्यवाद।